तो दोस्तों आज की ये वीडियो में मैं आपको lumpy skin disease के बारे में बताने जा रहा हूँ। और दोस्तों ये मेरी वीडियो जितने भी आपके पशुपालक भाई हैं उनके पास, सबके पास जो है ये फॉरवर्ड कर देना, इस वीडियो को शेयर कर देना। और अपनी इस वीडियो में मैं कोई इंट्रो नहीं दूंगा, आपको पता ही है आपका यूट्यूब चैनल Chhatru Farming है। और अभी मैं आपको बताता हूँ कि lumpy skin disease के बारे में। तो ये बेसिकली दोस्तों ये जो है अफ्रीकन कंट्रीज़ से ये जो है हमारे भारत में आया है। जैसे आप समझ सकते हैं कि जैसे कोरोना जो है वो हमें चाइना की देन है, जो चाइना से आया था, तो इसी तरीके से ये अफ्रीकन कंट्री से आया हुआ है भारत में। और ये 2012 में भी काफ़ी जो है वो इसकी स्किन डिजीज़ हुई थी अपने भारत में भी, लेकिन अभी जो है ये 2022 में बहुत ही ज़्यादा जो है वो गायों के ऊपर बहुत काफ़ी ज़्यादा इसका संक्रमण है। और दोस्तों काफ़ी लोगों की क्वेरी है कि ये भैंसों में भी ये इन्फेक्टेड हो सकता है कि ये। तो दोस्तों जितने भी अपने दूध वाले जो भैंस गाय हो गई, तो ये सभी जो है इसके संपर्क में आने से ये बीमार हो सकते हैं, इनको डिजीज़ हो सकती है। लेकिन कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं कि आदमियों के ऊपर भी इसका असर पड़ सकता है क्या? तो दोस्तों इस बीमारी का जो है वो ह्यूमन के ऊपर कोई अटैक है नहीं, ये तो स्किन डिजीज़ है। और ये आदमियों पे अभी किसी भी मनुष्य के ऊपर इसका कोई ऐसा कोई प्रभाव पड़ा नहीं है। और दोस्तों इससे ज़्यादा घबराने की भी ज़रूरत नहीं है, मतलब बहुत ही ज़्यादा लोगों में डर बैठा दिया है कि इससे जो है वो पशु मर जाता है। तो अगर आप उसको बिल्कुल अच्छे से ट्रीट करेंगे तो उसको कुछ नहीं होगा, क्योंकि अगर पशु की इम्यूनिटी पावर जो है वो स्ट्रांग होगी तो वो रिकवर बहुत जल्दी हो जाएगा। और इस बीमारी में होता क्या है बेसिकली कि ये स्किन में ये प्रॉब्लम होती है, जिस तरीके से ये एक तरह का आप इसको इंसेक्टिसाइड कह सकते हैं, जैसे एक मक्खी मच्छर होते हैं उसी तरीके से भी ये ये इस तरीके से जो भैंस या गाय है उनकी स्किन पे मतलब उनमें डिजीज़ पैदा कर देते हैं। और जिससे जो है वो स्किन हर जगह से वो फोड़े फोड़े टाइप की पूरी स्किन में वो हो जाता है। और आँख और नाक मुंह से जो है वो पानी टाइप का जो है वो पदार्थ निकलने लगता है। तो इसका पता करने का यही एक तरीका है कि इससे जो है वो आपके जो दूध, अगर गाय का अगर दूध निकालते हैं तो उस दूध में भी फ़र्क पड़ता है, मतलब दूध कम हो जाएगा उसका और खाना पीना भी कम कर देगी वो, बहुत ज़्यादा कम, और बुखार भी रहेगा उसमें। तो इसमें दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है। और ये अभी वायरस जो है वो ज़्यादातर गायों में ही पाया गया है, भैंसों में अभी ये इस तरीके का कोई वायरस अभी नज़र आया नहीं है अभी। लेकिन हो सकता है कि इन फ्यूचर जो हो भैंसों में भी ये वायरस आ जाए। अभी ये जो मैं भैंस आपको दिखा रहा हूँ ये मैं देखने आया हुआ था, तो ये भी इस पर भी जो है वो स्किन पे छोटे छोटे जो है फोड़े निकले हुए थे। तो मैंने अच्छे से देखा और चेक किया इसको, बुखार तो था नहीं इसको। और ये जो फोड़े हल्के हल्के से हुए पड़े हैं, ये जो दोस्तों जो मक्खी मच्छर होते हैं आजकल बरसात में काफ़ी मक्खी मच्छरों के काटने से जो है वो स्किन पे ये इस तरीके के फोड़े टाइप के निकल गए हैं। तो इसका जो है वो इलाज अलग होगा, लेकिन जो अपना ये lumpy skin disease है उसके, उसका ट्रीटमेंट अलग होता है। तो उसके लिए दोस्तों आप जो भी आपके 10, 20, 5, 2, 4 जितने भी आपके पशु हैं, अगर किसी भी पशु में ये वायरस आपको पता चल जाता है कि है, तो उसको थोड़ा आइसोलेट कर दें, उसको थोड़ा अलग रखें और पशुओं से, और क्वारंटाइन करें और उसको अच्छे से ट्रीट करें दोस्तों। तो ये बीमारी जो है वो, जैसे अगर आप मान के चलिए आपके 10 पशुओं में ये बीमारी है तो उसमें से कोई चांस है कि एक या दो पशु आपके मरें, लेकिन वो भी तब मरेंगे जब आप उनकी केयर नहीं करेंगे अच्छे से। अगर इनकी अच्छे से देखभाल करते हैं तो वो ये सही से ठीक हो जाते हैं दोस्तों। इनकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होनी चाहिए पशुओं की, तो वो जल, बहुत जल्दी ही अच्छे से सक्सेस मतलब रिकवर हो जाते हैं सक्सेसफुली। तो दोस्तों मैं ये देख रहा था कि इनका जहाँ पे भी ये भैंस बंधी हुई है तो वहाँ पे नीचे काफ़ी गंदगी सी है और मक्खी मच्छर काफ़ी हैं, तो इससे जो है वो इन्फेक्टेड हो, इनको लगा कि ये इनको lumpy skin disease हो चुका है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। मैंने इस भैंस को देखा अच्छे से और ऐसा कोई बीमारी मुझे लगी नहीं इसमें। तो दोस्तों आपको आशा करता हूँ कि आपको मेरे जो भी मैंने जानकारी दी है उसको आप आगे फॉरवर्ड करेंगे। तो धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय।